नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Next9Sports में। आप सभी को बताने वाले हैं आईसीसी woeld test championship में हुई काफ़ी सारे नियमों में बदलाव और साथ ही साथ टेस्ट रैंकिंग में किसने बढ़त बनाई है, कोहली कितने नंबर पे हैं, जडेजा को क्या नुकसान हुआ, साथ ही साथ गेंदबाजी की भी बात करेंगे क्योंकि अश्विन अच्छी पोजीशन पर चल रहे थे, क्या वो उनकी पोजीशन बरकरार है या फिर उसमें भी कुछ उलटफेर हुआ है। तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन ही प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको क्रिकेट से जुड़ी ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं आईसीसी के बदले हुए नियमों के बारे में, लेकिन इतिहास के पन्ने पलटें तो साल 2019 को ऐलान हुआ था पहले woeld test championship सीरीज का। जो टीमें इसमें आखिरी दो मुकाम पर यानी कि पहले और सेकंड नंबर पर खड़ी रहेगी वो लास्ट में खेलेगी जून के महीने में साउथहैम्पटन के मैदान में फाइनल मुकाबला। वो दोनों टीमें थी न्यूजीलैंड और एक थी इंडिया। न्यूजीलैंड ने दोस्तों team india को आठ विकेट से हराया और पहले woeld test championship पर अपना दावेदारी ठोका और जीत दर्ज करी। साथ ही साथ team india को हार का सामना करना पड़ा और पहला एक्सपीरियंस दोस्तों woeld test championship के नज़रिए से देखा जाए फैंस के लिए तो बहुत ख़राब रहा। उसके पीछे का रीज़न है कोरोना वायरस। दोस्तों कोरोना वायरस की वजह से जो 120 अंकों के मुकाबले रखे गए थे वो मुकाबलों में बहुत हेरफेर की गई। लास्ट में विनिंग परसेंटेज को देखते हुए टीम की जीत तय जीत तय गई थी और उसके साथ ही पॉइंट्स टेबल में बदलाव किए गए थे। तो कोरोना वायरस की वजह से कई सारी सीरीज़ रद्द भी हुई थी, कई सारी सीरीज़ आधी में ही रोकनी पड़ गई थी क्योंकि कोविड नाइन्टीन फैल गया था। तो बहुत ही दिक्कतों के बाद दोस्तों कह रहे थे कि आईसीसी का पहला जो woeld test championship का खिताब वाला टूर्नामेंट था वो सफलतापूर्वक तो नहीं, लेकिन हाँ करते कराते हो ही गया। तो इस बार डब्ल्यूटीसी सेकंड यानी कि डब्ल्यूटीसी दूसरे एडिशन पे कोई खतरा ना मंडराए, रूल्स को लेकर कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, इसी वजह से आईसीसी ने बड़े बदलाव करने शुरू कर दिए हैं। तो इंटरनेशनल क्रिकेट परिषद दूसरी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप चक्र के दौरान यानी कि जो अब प्रतियोगिताएं होनी है, सीरीज होनी है, उस दौरान मैच जीतने के लिए बारह अंक देगा। बहुत बड़ा बदलाव है। डब्ल्यूटीसी के दूसरे संस्करण की शुरुआत भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज के साथ होगी। इस सीरीज का पहला मैच चार अगस्त को खेला जाएगा, इंग्लैंड के मैदानों पर ही होगा। लेकिन आईसीसी के अंतरिम सीईओ ज्योफ ओलारिट्स ने इसी महीने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि अंक प्रणाली में बदलाव किया जाएगा, यानी कि जो पॉइंट्स टेबल है उसमें बदलाव किया जाएगा। आईसीसी बोर्ड के सदस्य ने समाचार एजेंसी पीटीआई को बताया कि पहले प्रत्येक श्रृंखला यानी कि पहली सीरीज़ के दौरान एक सौ बीस अंक होते थे, फिर चाहे ये दो टेस्ट की सीरीज़ हो या पाँच में पाँच टेस्ट की सीरीज़ हो, लेकिन अगले जो संस्करण है उसमें प्रत्येक मैच के समान अंक होंगे, अधिकतम बारह अंक प्रति मैच। यानी दोस्तों आप बात समझने की कोशिश कीजिए कि अगर दो मैचों की सीरीज हो रही है तो उसमें 120 अंक अंक टोटल दाव पे लगे होंगे। जो टीम जीतेगी वो 120 में से जैसे 60 मैच, जैसे एक मैच जीती है इंडिया, एक मैच जीती है इंग्लैंड, तो 60 60 पॉइंट्स दोनों ही टीमों को मिल जाएगा। सिंपल सा रूल था। लेकिन अगर पाँच टेस्ट मैचों की सीरीज हो रही है तो भी वो 120 अंक दाव पर लगते थे, यानी चौबीस चौबीस अंक करीब बढ़ते थे। अब आप सोच सकते हैं कि क्यों दिक्कत होती थी सभी टीमों को, इसी वजह से विनिंग परसेंटेज वाला रूल लागू करना पड़ा था पिछली बार। लेकिन इस बार क्लियर है, इस साल के जो सेकंड एडिशन होगा जो 2021 से लेकर 2023 तक चलेगा, उसमें सिंपल रूल है कि 12 अंक का एक मैच होगा, उस मैच को जीतने वाली टीम को 12 अंक मिलेंगे। इस दौरान अगर मुकाबला टाई होता है तो दोनों टीमों को 6, जबकि ड्रॉ होने की स्थिति में 4-4 अंक मिलेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अंतरिम सीईओ ने आगे कहा कि टीमों ने मैच खेलकर जो अंक हासिल किए हैं उनके प्रतिशत अंकों के आधार पर टीमों की रैंकिंग तय होगी। आगामी हफ्तों में आईसीसी की मुख्य कार्यकारी की समिति बैठक में अंक यानी कि पॉइंट्स टेबल में बदलाव को लेकर मंजूरी दी जानी है। बोर्ड के सदस्य के मुताबिक लक्ष्य यह है कि अंक प्रणाली को सरल बनाने का प्रयास किया जाए और किसी भी समय तालिका में टीमों की सार्थक तुलना की जा सके। यानी दोस्तों कई सारे फैंस इस बार बहुत कंफ्यूज हो गए थे क्योंकि विनिंग परसेंटेज का मामला था। अब यहाँ पर परसेंटेज निकालने की बात आती है तो बहुत जमा घटा गुणा दोस्तों ये सब नहीं होता, बस जाइए और एक आसानी से अंक देखिए कि किसको कितने अंक मिले हुए हैं, इस वजह से वो ऊपर है, ये क्लियर होता है। जैसे दोस्तों अपने आईपीएल में पॉइंट्स टेबल होती है कि जीतने वाली टीम को दो अंक मिलेगा, हारने वाली टीम को जीरो। अगर मैच किसी वजह से या बारिश की वजह से नहीं हो पाता है तो उसमें एक एक अंक दोनों टीमों को मिल जाएगा। तो सिंपल सा रूल है, कोई मत्था पच्ची नहीं। लेकिन यहाँ पर बहुत दिक्कत आई थी इस बार, इसी वजह से ये फैसला लिया गया है कि अंक प्रणाली में ऐसे नियम बनाए जाएंगे जिससे किसी को कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों अभी बात करते हैं हम टेस्ट सीरीज़ के रैंकिंग के बारे में भी, लेकिन अब कुछ और बातें आपको बता दें तो जून 2023 में ख़त्म होने वाले इस दूसरे राउंड में भारत इंग्लैंड सीरीज़ के अलावा इस साल होने वाली एशेज श्रृंखला ही पाँच मैचों की एकमात्र सीरीज़ होगी। अगले साल ऑस्ट्रेलिया का भारत दौरा आगामी चक्र में चार टेस्ट की एकमात्र सीरीज होगी। सभी नौ टीमों में से प्रत्येक टीम कुल छः सीरीज खेलेगी, जिसमें से तीन स्वदेश और तीन विरोधी के मैदान पर होगी, यानी कि तीन अपने ही घर में, तीन दूसरे के घर में, जैसा कि पिछले सीजन हुआ था। अब E S P K N cric info के अनुसार दूसरे राउंड में इंग्लैंड की टीम सर्वाधिक 21 टेस्ट मैच खेलेगी, जबकि उसके बाद भारत 19 और ऑस्ट्रेलिया 18 मैच खेलेगी, जबकि साउथ अफ्रीका 15 और न्यूजीलैंड, वेस्ट इंडीज़ और श्रीलंका की 13, जबकि पाकिस्तान 14 टेस्ट खेलेगी। तो ये है दोस्तों अभी तक का हाल, कैसे नियमों में बड़ा बदलाव किया जा रहा है। तो चलिए अब आपको लेकर चलते हैं यहाँ पर अंकों की तरफ कि क्या बड़ा उलटफेर हुआ है दोस्तों। तो ICC world test championship final के बाद खिलाड़ियों की टेस्ट रैंकिंग जारी कर दी गई है, जहां न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन को दोहरी खुशी मिली क्योंकि वो दोबारा से नंबर वन टेस्ट बल्लेबाज बन गए। दूसरी तरफ अभी पार्टी चल ही रही होगी इनको world test championship खिताब जीतने की, और यहाँ पर एक और खुशी ऐड हो गई कि नंबर वन टेस्ट बल्लेबाज बन गए, इसको भी सेलिब्रेट करेंगे अपने ही अंदाज में। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ को पीछे छोड़ते हुए पहला अंक प्राप्त किया। याद दिला दें कि इंग्लैंड के खिलाफ दो टेस्ट मैचों की सीरीज के बाद स्मिथ ने विलियमसन से नंबर एक की कुर्सी छीन ली थी। ताज़ा टेस्ट रैंकिंग के बाद अब केन विलियमसन के खाते में 901 रेटिंग पॉइंट्स हो गए, जबकि स्टीव स्मिथ के पास आठ सौ इक्यानवे पॉइंट्स हैं। इसके अलावा भारतीय कप्तान विराट कोहली चौथे नंबर पर आए हैं, को कायम ही हैं दोस्तों। और रोहित शर्मा ने ऋषभ पंत को पीछे छोड़ते हुए छठा स्थान हासिल कर लिया है, क्योंकि रोहित शर्मा ने दोस्तों थोड़े बहुत तो रन बनाए थे world test championship के फाइनल में। इसके बाद रविंद्र जडेजा को दोस्तों एक बड़ा झटका लगा है, क्योंकि डब्ल्यूटीसी फाइनल के बाद रविंद्र जडेजा की पहले पायदान से छुट्टी हो गई है। पहले पायदान पर थे दो, दोस्तों जब world test championship का फाइनल होने ही वाला था। अब ऑलराउंडर टेस्ट रैंकिंग में जडेजा 377 रेटिंग पॉइंट्स के साथ दूसरे पायदान पर फिसल गए हैं। टेस्ट रैंकिंग ऑलराउंडर का पहला अंक जिसने प्राप्त कर रखा नंबर वो है जेसन होल्डर। जडेजा के साथ बेन स्टोक्स भी दूसरे पायदान पर मौजूद हैं, जबकि आर अश्विन तीन सौ अट्ठावन की रेटिंग के साथ नंबर चार पर मौजूद हैं। गेंदबाजों की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज पैट कमिंस टेस्ट रैंकिंग में नंबर एक गेंदबाज बने हुए हैं, जबकि रविचंद्रन अश्विन आठ सौ पैंसठ अंक लेकर दूसरे नंबर पर बरकरार हैं। देखा जाए दोस्तों तो अश्विन ऑलराउंडर की लिस्ट में जहां रेटिंग के साथ नंबर चार पर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ गेंदबाजों की लिस्ट में नंबर दूसरे पर आ रहे हैं। बहुत कमाल का दोस्तों इनका आंकड़ा है। इसके अलावा टिम साउदी तीसरे नंबर पे, जोश हेजलवुड चौथे और नील वैगनर पांचवें पायदान पर हैं। केन विलियमसन के लिए दोस्तों दोहरी खुशी है, क्योंकि न्यूजीलैंड फाइनल मुकाबला जीती थी world test championship का आठ विकेट से, जहां पर विलियमसन ने पहली पारी में उनचास और दूसरी पारी में बावन रनों की पारी खेली थी। ये दूसरे ऐसे खिलाड़ी बने जिन्होंने world test championship के फाइनल में अर्धशतकीय पारी खेली। दूसरे पहले नंबर पे हैं कॉनवे, जिन्होंने करीब तिरपन रनों की पारी खेली थी। दूसरे पर है केन विलियमसन। ये लिस्ट आगे बढ़ेगी, लेकिन अभी तक फाइनल में कोई शतक लगाने वाला खिलाड़ी नहीं मिला जो उसने फाइनल में शतक लगाया हो। पाँच विकेट का होल गया था काइली जैमिनसन के नाम पर। आपको बता दें दोस्तों, भारतीय टीम की हार सुनिश्चित की थी केन विलियमसन के इन्हीं महत्वपूर्ण रनों ने। विलियमसन दोबारा टेस्ट के नंबर वन बल्लेबाज बन गए हैं और बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज हैं दोस्तों, चाहे टेस्ट की बात करें चाहे वनडे की। कोहली और ये यानी कि केन विलियमसन अंडर 19 से ही काफ़ी अच्छे दोस्त हैं और दोनों को ही एक दूसरे को हमने कई बार बात करते हुए देखा है क्रिकेटिंग मुकाबलों को लेकर। लेकिन ये था दोस्तों आईसीसी से जुड़े जो टेस्ट के मामले हैं, सारी अपडेट एक ही वीडियो में, सारी अपडेट की टेस्ट रैंकिंग क्या चल रही है, नियमों में क्या बड़े बदलाव किए जा रहे हैं, ऐसी और अपडेट आप सभी तक पहुंचाई जाएगी। बस शर्त यह है चैनल सब्सक्राइब कर बना रहेगा हमारे साथ। Next9Sports की रिपोर्ट।